नमस्कार, Total Health में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं किरण भारद्वाज। कतरा कतरा खून का जीवन का आधार, अपना रक्तदान कर करे प्राणों का संचार। रक्तदान है महादान, रक्तदान है जीवन दान। आपके द्वारा किया गया स्वैच्छिक रक्तदान आपके कुछ मिनट ही लेता है, लेकिन किसी व्यक्ति को जीवन दे सकता है। इसलिए सभी को रक्तदान करना चाहिए। किस तरह से होती है रक्तदान की प्रक्रिया और कौन सी वो अवस्थाएं हैं जिसमें किसी व्यक्ति को रक्त की आवश्यकता होती है, ये जानेंगे विशेषज्ञों से। एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं और ये समझ लेते हैं कि दरअसल रक्त हमारे शरीर के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए और हमारे जीवन के लिए कितना महत्वपूर्ण है।
रक्त हमारे शरीर में उपस्थित जीवनदायी तरल पदार्थ है जो जीवन का आधार है। रक्त मानव शरीर के लिए आवश्यक है। रक्त एक शारीरिक तरल संयोजी ऊतक द्रव है जो रक्त वाहिनियों के अंदर विभिन्न अंगों में लगातार प्रवाहित होता रहता है। रक्त प्लाज्मा व रक्त कणों से मिलकर बनता है। रक्त कण तीन प्रकार के होते हैं: लाल रक्त कोशिकाएं, श्वेत रक्त कोशिकाएं और प्लेटलेट्स। लाल रक्त कण श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर सारे शरीर में पहुंचाती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से श्वसन अंगों तक पहुंचाने का कार्य करती हैं। कई ऐसी स्थितियां हैं जिनमें रक्त चढ़ाने की आवश्यकता होती है और रक्त चढ़ाकर व्यक्ति के जीवन को बचाया जा सकता है। रक्तदान एक सरल प्रक्रिया है जिसमें लगभग 20 मिनट का समय लगता है। इस प्रक्रिया के दौरान रक्तदाता को किसी प्रकार की समस्या या तकलीफ नहीं होती। वो आधे घंटे में ही घर जा सकता है। खून की मात्रा डोनर के सरप्लस ब्लड से ली जाती है जो 21 दिन में दोबारा बन जाता है। हर स्वस्थ व्यक्ति तीन महीने में एक बार रक्तदान कर सकता है। एक यूनिट रक्त में चार लोगों की जिंदगियों को बचाया जा सकता है। आपके द्वारा किया गया रक्तदान कई जिंदगियों को बचा सकता है, इसलिए रक्तदान अवश्य करें। Kiran Bhardwaj, DD News.
तो रक्तदान कौन कर सकता है, किस तरह से होती है ये प्रक्रिया और कितनी सरल है किसी व्यक्ति के लिए रक्तदान की प्रक्रिया, ये जानते हैं विशेषज्ञों से। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित है विशेषज्ञों का खास पैनल, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ हैं doctor Ankur Jain, assistant professor department of haematology from Safdarjung hospital. आज के डिस्कशन में शामिल हैं doctor Gopal Patidar, additional professor blood transfusion medicine from All India Institute of Medical Sciences. दोनों ही विशेषज्ञों का स्वागत करते हैं। ऐसे तमाम लोग जिनके जीवन को कोई खतरा होता है, चाहे वो किसी सर्जरी, किसी शल्य चिकित्सा की विधि या ट्रॉमा की वजह से हो, कई ऐसी स्थितियां हैं जिनमें व्यक्ति को ब्लड ट्रांसफ्यूजन करके बचाया जा सकता है। ऐसा तभी संभव हो सकता है जब उस व्यक्ति को रक्त मिल पाए, और इसके लिए आवश्यक है कि प्रत्येक व्यक्ति यानी हम सब रक्तदान अवश्य करें। कोई भी व्यक्ति कितनी फ्रीक्वेंसी में यानी कितने समय में रक्तदान कर सकता है और किन बातों का आपको ध्यान रखना है, ये हमारे विशेषज्ञ बताएंगे। इस विषय से संबंधित कोई सवाल अगर आप पूछना चाहते हैं तो हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर है one eight zero zero one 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 two three four. आप अपने प्रश्न ईमेल के माध्यम से भी हम तक पहुंचा सकते हैं। ईमेल एड्रेस है D D news total health at Gmail dot com. तो आइए जानकारी की शुरुआत करते हैं और समझते हैं कितना महत्व है रक्तदान की प्रक्रिया का किसी भी उस व्यक्ति के जीवन के लिए जो रक्त का चढ़ाने की वजह से यानी ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से जिसका जीवन खतरे में है। सबसे पहले डॉक्टर गोपाल आपसे समझना चाहेंगे कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन कितना महत्वपूर्ण मानते हैं एक ऐसे व्यक्ति के लिए जिसका जीवन संकट में हो, किसी भी ऐसी स्थिति में जिसमें उसे रक्त चढ़ाने या ब्लड ट्रांसफ्यूजन की आवश्यकता होती है।
जी धन्यवाद। तो रक्त रक्त ब्लड ट्रांसफ्यूज़न इज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। लाइक आप देखो कि कोई ट्रॉमा पेशेंट है, किसी को रोड एक्सीडेंट हुआ है, तो उनमें बहुत जल्दी उनके शरीर से रक्त बाहर निकल जाता है। तो जितनी जल्दी हम उनको रक्त चढ़ा सके उतनी जल्दी हम उनकी जान बचा सकते हैं। उसके अलावा आपके जो थैलेसीमिया पेशेंट होते हैं, सिकल सेल एनीमिया पेशेंट होते हैं, जिनको बचपन से बीमारी होती है कि उनके बोन मैरो या बॉडी में खून बनता नहीं है, तो उनको बहुत ज़्यादा रक्त चढ़ाने की ज़रूरत पड़ती है। तो उनको हर महीने, हर दो महीने में उनको रक्त चढ़ाने की ज़रूरत पड़ती है। अगर उनको रक्त नहीं मिलेगा तो उनकी जान को खतरा हो सकता है, उनकी बॉडी में रक्त की बहुत कमी हो जाती है।
जी डॉक्टर अंकुर जैन, किस तरह से समझाना चाहेंगे किसी एक सामान्य व्यक्ति के लिए जो रक्त है कितना उपयोगी होता है और कितना महत्वपूर्ण, किस तरह से कार्य करता है हमारे शरीर के लिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि रक्त जो है एक प्रकार की लाइफ सेविंग दवा है।
हम्म।
और वो इस प्रकार की दवा है कि वो किसी फैक्ट्री में नहीं बन सकती, वो केवल ह्यूमन बॉडी में, मानव शरीर में ही बन सकती है। और जिस व्यक्ति को ब्लड की ज़रूरत होती है, रक्त की ज़रूरत होती है, वो केवल रक्त देने से ही पूरी होती है। तो इसका मतलब कि अगर किसी को रक्त की ज़रूरत है तो वो डोनेशन से ही आएगा, किसी और कोई और सोर्स नहीं है रक्त को हासिल करने का।
जी।
तो इसीलिए Blood Donation बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ किसी को अगर ब्लड की ज़रूरत है, रक्त की ज़रूरत है तो उसको नहीं मिल पाएगी।
डॉक्टर गोपाल, बहुत सारे लोग होते हैं जिनका ब्लड ग्रुप अलग-अलग तरह का होता है, क्या डिपिक्ट करता है या ब्लड ग्रुप का अलग होना किस तरह से बताता है? कुछ लोगों का ब्लड ग्रुप यूनिवर्सल माना जाता है, यानी किसी भी व्यक्ति के लिए उपयोग हो सकता है, वहीं कुछ रेयर ब्लड ग्रुप्स होते हैं। क्या फ़र्क होता है इनमें और कितना महत्वपूर्ण है इस फ़र्क को समझना?
तो नॉर्मली सामान्यतः लोगों में जो पता है कि चार प्रकार के ब्लड ग्रुप होते हैं, ए, ओ, बी और ए बी। तो जो ओ ब्लड ग्रुप है उनमें कोई भी एंटीजन नहीं होता है। एंटीजन मतलब ये होता है कि जो बाहर से पदार्थ अगर हम किसी पेशेंट की बॉडी में दें, ट्रांसफ्यूज़ करें रक्त के थ्रू, तो उसकी बॉडी उसके खिलाफ रिएक्शन करती है। तो यूजुअली हम ए वाले को ए ब्लड देते हैं, बी वाले को बी देते हैं, ए बी वाले को ए बी देते हैं, ओ वाले को ओ देते हैं। बट जैसे कि मैंने बताया ओ वाले में कोई भी एंटीजन नहीं है, तो ओ हमारा एक तरीके से आपका यूनिवर्सल ब्लड ग्रुप हो जाता है कि हम किसी को भी चढ़ा सकते हैं क्योंकि उसके अंदर कोई भी ब्लड ग्रुप नहीं है। उसी प्रकार से एक एंटीबॉडी होती है, जो भी आपका एंटीजन है उसके अगेंस्ट या उसके विपरीत उसमें एंटीबॉडी होती है। ए वाले में आप में एंटी बी एंटीबॉडी होगी, बी वाले में एंटी ए एंटीबॉडी होगी, ओ वाले में दोनों एंटीबॉडी होती है, एंटी ए और एंटी बी, और ए बी वाले में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती। तो अगर हम ए वाले या ब्लड बी वाले में चढ़ा देंगे तो पेशेंट को रिएक्शन हो सकती है और उसको गंभीर उसका किडनी फेल हो सकती है और पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो हम उसमें नहीं चढ़ाते हैं, हम ओ वाले को जिसमें कोई भी एंटीजन नहीं है वो हम सभी को चढ़ा सकते हैं। और ए बी वाला ऐसा है जिसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं है, उसमें ए और बी दोनों एंटीजन है लेकिन एंटीबॉडी कोई भी नहीं है, तो उसको हम सारे प्रकार के ब्लड चढ़ा सकते हैं। हम उसको ओ भी चढ़ा सकते हैं, ए भी चढ़ा सकते हैं और बी भी चढ़ा सकते हैं।
यानी जो ओ ब्लड ग्रुप है वो किसी को भी चढ़ाया जा सकता है, लेकिन यदि ओ ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति को रक्त की आवश्यकता पड़ती है तो उस स्थिति में क्या होगा?
उस स्थिति में उसको केवल ओ ब्लड ग्रुप ही चढ़ाना पड़ता है।
जी डॉक्टर अंकुर जैन, आपसे ये समझ लें कि जब कोई भी व्यक्ति रक्तदान करता है, क्या कंपोनेंट्स हैं, क्योंकि अब कहा जाता है कि अगर एक व्यक्ति रक्तदान करेगा तो कई जिंदगियों को बचाया जा सकता है। कौन से कंपोनेंट्स हैं जो एक यूनिट ब्लड से मिल सकते हैं और किस तरह से उनका उपयोग किया जा सकता है?
तो सबसे पहली बात तो कि ब्लड कंपोनेंट्स जो होते हैं, हम वो वो ब्लड को सेपरेट करने से बनते हैं।
हम्म।
तो जो अगर जो पूरा ब्लड निकाला जाता है उसको हम होल ब्लड कहते हैं। जब उसको हम सेपरेट कर देते हैं मशीन के द्वारा, सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा, तो हम उसके बहुत सारे कंपोनेंट्स को सेपरेट कर सकते हैं। सबसे पहला कंपोनेंट है पैक्ड पीआरबीसी, उसको हम पैक्ड रेड सेल कहते हैं। उसमें हम केवल जो रेड सेल्स हैं उनको सेपरेट करते हैं। दूसरा कंपोनेंट होता है प्लेटलेट्स।
जो कि प्लेटलेट्स डोनेशन से मिलते हैं, तो सेकंड कंपोनेंट इज़ प्लेटलेट्स। तीसरा कंपोनेंट होता है plasma, FFP fresh frozen plasma जिसको बोलते हैं। तो मोटे मोटे तौर पे ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं। हालांकि फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा को जब हम आगे प्रोसेस करते हैं तो क्रायोप्रेसिपिटेट भी बनाया जा सकता है। तो ये सारे कंपोनेंट्स जो हैं वो हमारे एक ब्लड से निकाले जाते हैं, जिनको हम उनके पर्टिकुलर इंडिकेशंस के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी मरीज़ की प्लेटलेट्स कम है तो उसको हम प्लेटलेट चढ़ा सकते हैं। अगर किसी पेशेंट को ब्लीडिंग की प्रॉब्लम है, उसको कोगुलेशन की प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल हीमोफीलिया की प्रॉब्लम है या उसको, तो उस केस में हम उसको प्लाज्मा चढ़ा सकते हैं। तो किस कंडीशन की के लिए हम कंपोनेंट मांग रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि हमको कौन सा कंपोनेंट देना है।
जी डॉक्टर गोपाल, जब भी डेंगू के केसेस बढ़ते हैं तब देखा जाता है कि बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिन्हें प्लेटलेट ट्रांसफ्यूज़ करने की आवश्यकता होती है, यानी प्लेटलेट चढ़ाने पड़ते हैं। क्या कोई व्यक्ति सिर्फ प्लेटलेट भी दान कर सकता है या पहले होल ब्लड लिया जाएगा, पूरा यूनिट लिया जाएगा और उसके बाद ही उसमें से अलग अलग कंपोनेंट्स को सेपरेट किया जाता है?
नहीं, आजकल ऐसी तकनीक आ गई है जिसे एफेरेसिस टेक्नोलॉजी कहते हैं। उसमें हमें जो भी ब्लड कंपोनेंट रिक्वायर्ड होता है उसको हम बाहर निकालते हैं, बाकी ब्लड उसकी बॉडी में वापस चला जाता है। तो जैसे प्लेटलेट होता है तो उसके प्लेटलेट एफेरेसिस कहते हैं। हम मशीन के थ्रू उसके कनेक्ट करते हैं डोनर को और उसमें से केवल प्लेटलेट बाहर निकालते हैं। जो प्लेटलेट आपके ज़्यादा अमाउंट में रहेंगे 200 से 300 ml में, और उसमें ज़्यादा डोज ऑफ प्लेटलेट रहेगी, तो एक बार में आपके पेशेंट में बहुत ज़्यादा प्लेटलेट बढ़ा बढ़ाए जा सकते हैं उसमें। जबकि होल ब्लड से जो हम सेपरेट करते हैं वो 60 से 70 ml होता है और उसमें एक बार में कम प्लेटलेट बढ़ा बढ़ते हैं, तो हमें ज़्यादा नंबर ऑफ द प्लेटलेट जो होल ब्लड से डिराइव होते हैं वो देने पड़ते हैं।
हम्म।
इसमें आपके सिंगल यूनिट से ही आपका काम हो जाता है।
जी, बहुत सारे ईमेल्स हमारे पास आ गए हैं। एक ईमेल है मुकुश साहब भाई का है और वो ये जानना चाह रहे हैं कि क्या जिस व्यक्ति को मधुमेह रोग हो वो अपना रक्तदान कर सकता है? डॉक्टर अंकुर, आपसे ये समझ लें कि डोनर अगर कोई रक्तदान करना चाहता है व्यक्ति, तो कौन से वो लोग हैं जिनका रक्त लिया जाता है या उपयोग में आ सकता है, कौन रक्तदाता बन सकता है?
सबसे पहली बात तो ये किरण जी कि जब कोई डोनर होता है तो जब हम उससे ब्लड लेते हैं, रक्त लेते हैं, तो हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। एक तो डोनर की सेफ्टी, कि जो बंदा खून दान कर रहा है वो सेफ़ रहे Blood Donation के बाद या Blood Donation रक्तदान के दौरान।
हम्म जी।
और दूसरा, जो वो रक्त किसी को चढ़ाया जा रहा है तो वो रक्त चढ़ाने के लिए भी सेफ़ हो, यानी कि यानी कि रिसिपिएंट जो जिसको रक्त मिल रहा है उसे कोई इन्फेक्शन का खतरा ना हो। तो इन दोनों बातों का ख्याल करते हुए ही हम डोनर को चूज़ करते हैं, उनकी स्क्रीनिंग करते हैं। तो जहाँ तक डायबिटीज़ की बात है तो डायबिटीज़ के पेशेंट्स जो होते हैं वो ब्लड दान कर सकते हैं अगर उनकी डायबिटीज़ कंट्रोल में हो और वो खाने वाली दवाइयाँ खा रहे हों।
हम्म
लेकिन जो लोग इंसुलिन पे होते हैं उन लोगों को हम रक्तदान नहीं करवाते हैं, क्योंकि इंसुलिन जो होता है वो उनके ब्लड प्रोडक्ट्स में जाएगा और उससे वो रिसिपिएंट को जाएगा, तो रिसिपिएंट को उसकी शुगर एकदम से कम होने का खतरा होता है।
तो इन दो बातों का हमें बहुत ख्याल रखना होता है कि डायबिटिक्स हैं, अब कोई हाइपरटेंसिव्स होते हैं जिनका ब्लड प्रेशर हाई होता है, अगर उनका बीपी कंट्रोल है मेडिसिन पे तो वो रक्तदान कर सकते हैं।
जी।
ऐसे ही अगर हम देखें कि जिस भी डोनर का कोई दिल की बीमारी है, लंग्स की बीमारी है, कोई लंबे समय से कोई भी दिमाग की बीमारी है, उन लोगों को हम लोग Blood Donation के लिए अवॉइड करते हैं या मना कर देते हैं।
वो लोग जो ब्लड थिनर्स पे होते हैं वो भी शायद
ब्लड थिनर्स वालों को भी मना कर देते हैं। जिन लोगों का खुद का खून कम होता है, खुद का खून साढ़े बारह ग्राम से कम होता है, उनको हम नहीं लेते हैं। कोई अगर 18 साल से कम का है या कोई बहुत 60 साल से ऊपर का है, उन दोनों को जनरली हम उस एज ग्रुप को अवॉइड करते हैं। या कोई मरीज़ जिसका वज़न, शरीर का वज़न 45 किलो या 50 किलो से कम है, उन लोगों को हम लोग Blood Donation के लिए मना करते हैं, क्योंकि इन लोगों में, इन डोनर्स को Blood Donation से खतरा होता है।
जी। जी, तो मुकेश भाई जो सवाल पूछ रहे थे कि क्या मधुमेह रोगी रक्तदान कर सकते हैं, विशेषज्ञों ने साफ कर दिया है कि अगर आप खाने की दवा ले रहे हैं और डायबिटीज़ कंट्रोल्ड है तो रक्तदान किया जा सकता है। डॉक्टर गोपाल, रश्मि जी का एक ईमेल है, वो ये कह रही हैं कि क्या ऐसी संभावना हो सकती है कोई भी जो रक्तदान करना चाहता है और वो कई बार सोचती हैं, छत्तीस वर्ष की हैं, सोचती हैं कि उनको रक्तदान करना है, बट ये सोच के डर जाती हैं कि कहीं उसकी वजह से उन्हें कोई इन्फेक्शन या समस्या तो नहीं हो जाएगी। कितना सेफ होता है किसी एक व्यक्ति के लिए जो सामान्य है, रक्तदान की प्रक्रिया कितनी सरल और कितनी सुरक्षित?
रक्तदान की प्रक्रिया बहुत ही सरल है, बहुत ही सुरक्षित है। इसमें जो रक्तदाता है उसको किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। कुछ कुछ रक्तदाताओं में रक्तदान के बाद बेहोशी की या थोड़े समय के लिए वो भी होती है दिक्कत, तो उसके लिए भी अगर आप रक्तदान से पहले अच्छे से खाना खा के आएँ, पंद्रह मिनट से पहले आपने कुछ खाया ना खाया हुआ हो और अच्छे से पानी पिया हुआ हो, तो आपको वो भी प्रॉब्लम किसी में नहीं होती है।
जी डॉक्टर अंकुर, तो यही बात कर लेते हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने सोचा है कि उसको रक्तदान करना है, किस तरह की तैयारी करनी होगी जब रक्तदान के लिए जा रहे हैं, क्या तैयारी करके जाएं? और ये भी कहा जाता है कि रक्तदान करने के बाद वहां पर कुछ समय रेस्ट भी करवाया जाता है, कितना आवश्यक है ये?
देखिए, रक्तदान के दौरान हम किसी के शरीर से रक्त निकाल रहे हैं तो उसका जो है ब्लड वॉल्यूम कम हो जाता है, तो उसको चक्कर आने के रिस्क होते हैं या ब्लड बीपी कम होने के रिस्क होते हैं। इसीलिए जो पेशेंट्स Blood Donation के लिए जाते हैं उन्हें कभी भी खाली पेट जाने के लिए नहीं बोला जाता है। Blood Donation से पहले पहले कम से कम चार घंटे पहले कुछ ना कुछ ज़रूर खाया होना चाहिए। वो इसीलिए होता है ताकि उन्हें चक्कर ना आए Blood Donation के दौरान या उसके बाद। और खून दान करने के बाद भी पेशेंट जो होता है उसको हम हल्का सा रेस्ट कराते हैं, आधा से एक घंटा, तुरंत उसको नहीं उठाया जाता है। Blood Donation के बाद उसे कुछ जूस या पानी ज़रूर पिलाया जाता है ताकि उसका बीपी स्टेबल रहे।
दूसरी बात यह है कि जो लोग जिनकी नाइट ड्यूटीज़ होती हैं, जो रात को काम करते हैं, उन लोगों को ये एडवाइस किया जाता है कि नाइट ड्यूटी के तुरंत बाद ब्लड डोनेट ना करें, उन्हें रेस्ट किया जाता, डे टाइम पे रेस्ट कराया जाता है, उसी के बाद उनका ब्लड लिया जाता है।
हम्म।
वो इसीलिए लिया जाता है ताकि उनको नाइट ड्यूटी के बाद एकदम से अगर वो खूनदान करेंगे तो दोबारा से वही बेहोशी और चक्कर आने का रिस्क होगा। तो Blood Donation से पहले खाना खाना खाना, पानी पीना, डोनेशन के बाद रेस्ट करना और पानी दोबारा से पीना बहुत ज़रूरी होता है। और सोना, adequate sleep is very important. तो Blood Donation से पहले एक रात को सोना बहुत ज़रूरी होता है। और कोई पेशेंट अगर पेन किलर्स वगैरह पे है तो उसको हम स्पेसिफिकली बोलते हैं कि आप पेन किलर्स जो हैं जनरली आप अवॉइड करें ट्रांस Blood Donation से पहले।
जी। हम्म। फिलहाल एक कॉलर है, संतोष जी हैं, दिल्ली से कॉल कर रहे हैं। संतोष जी स्वागत आपका, सवाल पूछिए।
हाँ नमस्कार डॉक्टर साहब। मेरा सर प्रश्न ये है कि जगह हम हम पब्लिक पैलेस पे देखते हैं कि Blood Donation कैंप लगे होते हैं, गाड़ियाँ होती हैं, कोई अ, अ, क्या नाम है रेड क्रॉस सोसाइटी से बोलते हैं, कोई बोलता है लायन सोसाइटी से।
जी।
तो सर ये कैसे पता लगेगा कि जो ये वाकई ये जो वैन जो हम रक्तदान कर रहे हैं ये, ये ऑथोराइज हैं या रजिस्टर्ड हैं?
जी।
और, और दूसरा ये था कि जैसे मान लीजिए मैं Blood Donation करता हूँ और मान लीजिए मुझे कभी इन फ्यूचर अगर ब्लड की जरूरत पड़े मुझे या मेरी फैमिली को, तो क्या वो मुझे मिल सकता है? मैंने सुना वो कार्ड देते हैं, उसके थ्रू हम कहीं भी अस्पताल में जाते हैं तो हमें वो ब्लड हमें मिल जाएगा।
दो महत्वपूर्ण सवाल हैं इनके।
तो।
पहला सवाल डॉक्टर गोपाल आपसे कि ये कैसे इंश्योर होगा कि अगर कोई कैंप लगाया जा रहा है वो सोसाइटी या जो Blood Donation कैंप में जा रहे हैं वो रजिस्टर्ड है और रक्त सही जगह पहुंच जाएगा?
तो 1995 के बाद भारतीय सरकार ने ज़रूरी कर दिया है कि जो भी आपका ब्लड कलेक्ट करेगा वो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट से उसको लाइसेंस लेना बहुत ही ज़रूरी है। बिना लाइसेंस के आप कोई भी ब्लड कलेक्ट नहीं कर सकता, कोई भी ब्लड बैंक नहीं चला सकता है। तो जो भी आपका वहाँ पे कैंप लगा रहा है, कैंप लगाने से पहले भी उनको आप स्टेट ब्लड ट्रांसफ्यूजन सोसाइटी होती है, जैसे दिल्ली की Delhi state blood transfusion society है, उनको इन्फॉर्म करना होता है, उनकी तरफ से परमिशन लेनी होती है, तभी आप वहाँ पे कैंप लगा सकते हैं।
जी।
तो ये पूरी तरह से अश्योर होता है कि जो भी आप रक्तदान करते हैं कैंप में वो उसी ब्लड बैंक में जाएगा और वो पेशेंट को अच्छी तरह से मिल पाएगा।
और जो इनका दूसरा सवाल था डॉक्टर अंकुर कि अगर एक बार ब्लड डोनेट किया है, क्या जब इन्हें आवश्यकता पड़ेगी तो इनको रक्त मिल पाएगा या फिर इसी प्रक्रिया को दोहराना पड़ेगा?
तो अ, किरण जी, जो Blood Donation होता है वो वॉलंटरी होता है, मतलब पेशेंट खुद चूज़ करता, बंदा खुद चूज़ करता है कि मैं ब्लड डोनेट कर रहा हूँ।
जी।
तो जब वो ब्लड डोनेट करता है तो उसे कार्ड भी दिया जाता है कि उसने ब्लड डोनेट किया है, और अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो डेफिनेटली उस कार्ड को यूज़ करके रेड क्रॉस सोसाइटी के पास जा सकता है कि मैं Blood Donor हूँ और मेरे को ब्लड की रिक्वायरमेंट है। तो वो चीज़ वो उस कार्ड को अपने डोनेशन कार्ड को डेफिनेटली यूज़ कर सकता है।
हम्म। यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। Blood Donation के महत्व के बारे में ये जानकारी जारी रहेगी, आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए Total Health.
शुक्ला बता रहा था आपके बाबूजी ने जायदाद का कुछ हिस्सा नौकर के नाम कर दिया।
अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा।
समर कूल, जो हर दिल करे कबूल।
Curiosity can take you to some out of the world places. Curious about this place? Scan this QR code before I take it off with my CEAT tires.
CEAT, crafted for the curious.
वो मिस्टर विकास की फ़ाइल आप पॉलिसी बाजार। मैम, आपका हेल्थ इंश्योरेंस क्लेम अप्रूव हो गया है। अब आप सर को घर ले जा सकती हैं।
क्लेम के टाइम पे हमेशा आपकी हेल्प को तैयार। पॉलिसी बाजार, एक करोड़ का हेल्थ इंश्योरेंस सिर्फ तीन सौ नब्बे रुपए महीने से शुरू।
ब्रेक के बाद Total Health में आपका स्वागत है। रक्तदान के बारे में आज हम बात कर रहे हैं, क्या है इसकी भूमिका और क्या है इसका महत्व, कौन कर सकता है रक्तदान, हमारे विशेषज्ञ बता रहे हैं। आज के डिस्कशन में शामिल हैं डॉक्टर अंकुर जैन, आज के डिस्कशन में शामिल हैं डॉक्टर गोपाल पाटीदार। और फिलहाल Total Health में समय हो गया है रैपिड फायर क्वेश्चंस राउंड का, छोटे सवाल और बहुत छोटे जवाब। पहला सवाल डॉक्टर अंकुर आपसे, क्या रक्तदान तभी करना चाहिए जब अपने परिवार में किसी को रक्त की आवश्यकता हो?
बिल्कुल नहीं, रक्तदान हमें दूसरों के लिए भी करना चाहिए क्योंकि रक्त जो है केवल डोनेशन से ही आता है, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है ब्लड को पाने का।
डॉक्टर गोपाल, एक बार में रक्त की कितनी मात्रा दान की जा सकती है?
तो ये वजन के ऊपर होता है, इसमें 350 ml और 450 ml दो तरीके से हम रक्तदान लेते हैं।
जी।
जिनका वजन आप 60 किलो से कम है, 45 किलो से 60 किलो के बीच में है, उनमें हम 350 ml लेते हैं।
हम्म।
जिनका वजन 60 किलो से ऊपर है उनमें 450 ml हम चले।
राइट। डॉक्टर अंकुर, जो हीमोफिलिक है या किसी और ब्लड डिसऑर्डर से प्रभावित है या एनीमिक है, क्या वो रक्तदान कर सकते हैं?
नहीं, इन इन सिचुएशंस में हम Blood Donation उस बंदे से नहीं लेते हैं।
जो रक्तदाता है या रक्तदान करने गया है, अगर आवश्यकता हो तो एक्स्ट्रा ब्लड भी उसके शरीर से लिया जा सकता है। डॉक्टर गोपाल?
जी नहीं, ये क्राइटेरिया आपका फिक्स है, जैसे मैंने बताया था 350 ml और 450 ml ही ले सकते हैं, उससे ऊपर हम नहीं कलेक्ट कर सकते।
किसी भी व्यक्ति का ब्लड, कोई भी ब्लड ग्रुप हो, किसी दूसरे व्यक्ति को चढ़ाया जा सकता है क्या डॉक्टर अंकुर?
नहीं, हम जो ब्लड है, जो रेड सेल है, वो हम लोग क्रॉस मैचिंग के बाद ही चढ़ाते हैं। तो जिस बंदे का जो ब्लड ग्रुप है उसे वो ही मिला जा, मिला मिलना चाहिए।
जी।
डॉट हाँ।
डॉक्टर गोपाल, क्या ब्लड लेने के बाद यानी रक्तदान जो किया जाता है उसके बाद तुरंत ही व्यक्ति को चढ़ा दिया जाता है जिसको आवश्यकता होती है?
नहीं, उसमें बहुत प्रकार के टेस्ट किए जाते हैं पहले, जैसे कि HIV, hepatitis B, hepatitis C, malaria, syphilis, और उसके अलावा उसकी ब्लड ग्रुपिंग की जाती है। तो इसमें कम कम से कम 24 घंटे का टाइम लग जाता है, 24 घंटे के बाद ही ये किसी को चढ़ाया जा सकता है।
डॉक्टर, किस तरह से अगर किसी व्यक्ति को कफ कोल्ड हो, गला खराब हो, फ्लू हो या वैक्सीनेशन करवाई हो, कितने समय के बाद वो रक्तदान कर सकता है डॉक्टर अंकुर?
तो किसी मरीज़ को अगर इन्फेक्शन है, फ्लू है, तो वो Blood Donation नहीं कर सकता है जब तक कि उसका फ्लू बिल्कुल ठीक ना हो जाए। अगर किसी ने वैक्सीनेशन ली है तो डिपेंड करता है कौन सी वैक्सीन ली है। अगर स्वाइन फ्लू की वैक्सीन ली है तो दो हफ्ते का गैप होना चाहिए, और अगर कोई लाइव वैक्सीन ली है जैसे एमएमआर वैक्सीन है तो जनरली उसके बाद वन मंथ का ट्वेंटी एट डेज़ का गैप होता है, उसके बाद वो ब्लड डोनेट कर सकता है।
हम्म। जी डॉक्टर गोपाल, अगर किसी व्यक्ति से रक्त लिया गया है, कितने समय में उसका उपयोग हो जाना चाहिए?
तो हर प्रकार के कंपोनेंट, जैसे डॉक्टर अंकुर ने बताया, रेड ब्लड सेल्स होते हैं आरबीसी, उनमें लाइफ मैक्सिमम बयालीस दिन की होती है।
हम्म।
जो प्लेटलेट्स होते हैं उनकी लाइफ पाँच दिन की होती है, वो पाँच दिन के अंदर यूज़ होते हैं। जो प्लाज्मा होता है उनकी लाइफ आपकी एक साल तक होती है, तो वो एक साल तक यूज़ किया जा सकता
जी डॉक्टर अंकुर, कोई भी व्यक्ति जो रक्तदान करना चाहता है, कम से कम उम्र और अधिक से अधिक उम्र कितनी होनी चाहिए?
कम से कम उम्र 18 साल और अधिक से अधिक उम्र हमारी कंट्री में 60 से पैंसठ साल। तो ये हमारे कट ऑफ्स हैं एज के हमारी कंट्री में Blood Donation के लिए।
जी डॉक्टर गोपाल, बहुत से लोग ये मानते हैं कि अगर बीपी ज़्यादा है और ब्लड डोनेट किया तो बीपी कंट्रोल में आ जाएगा, क्योंकि उसका वॉल्यूम कम हो जाएगा तो प्रेशर भी कम होगा।
है। नहीं, ये ये केवल एक मिथ है, लोगों में गलत अवधारणा है, इसमें आपके बीपी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, थोड़ा बीपी कम होता है उस टाइम के लिए, लेकिन वो वापस आपका नॉर्मल हो जाता है।
जी, लेकिन फिर भी दवाओं के साथ बीपी को कंट्रोल रखना बहुत आवश्यक है।
बहुत ही आवश्यक है।
डॉक्टर अंकुर, जिसका डेंटल प्रोसीजर हुआ हो या कोई सर्जरी हुई है, कितने समय के बाद रक्तदान कर सकता है?
माइनर सर्जरी या डेंटल सर्जरी के बाद अक्सर हम लोग छः महीने का गैप बोलते हैं। तो किसी का डेंटल प्रोसीजर हुआ या कोई माइनर सर्जरी हुई है, उसमें छः महीने के बाद वो खून दान कर सकता है।
जी डॉक्टर गोपाल, अगर किसी ने टैटूइंग कराई है या नाक कान छिदवाया है, पियर्सिंग करवाई है, क्या वो उसके बाद रक्तदान कर सकता है? और संदेश के तौर पर आप क्या कहना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को?
हाँ, हालांकि टैटूइंग और नाक का जो कराते हैं, जो आजकल इंडिया में बहुत सारी रोड साइड पे भी होती हैं, तो उससे इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं उस पर्सन में, और रक्तदान के थ्रू वो इन्फेक्शन पेशेंट में भी जा सकते हैं। तो उसके लिए कम से कम समय आपका एक साल का रखा गया है, एक साल का गैप होता है, उसके बाद आप उसमें रक्तदान कर सकते हैं। तो अगर आपको फिर भी टैटूइंग वगैरह करानी है तो आप एक वेरीफाइड शॉप पे जाएं जहाँ पे नीडल आपकी बदली जाए और आपको कोई इन्फेक्शन ना हो।
जी। डॉक्टर अंकुर, क्या संदेश देना चाहेंगे उन लोगों को जो रक्तदान करना चाहते हैं लेकिन किसी ना किसी वजह से हिचकिचाते हैं?
देखिए, रक्तदान जो है वो एक अनमोल चीज़ है और जैसे सब कहते हैं रक्तदान मतलब जीवन दान।
हम्म।
आप रक्तदान करके बहुत लोगों की जो लाइफ है, जीवन है, उसको बचा सकते हैं। तो जो लोग जिनको कोई मेजर बीमारियां नहीं हैं, जो फिट हैं, उन लोगों को वॉलंटरी Blood Donation ज़रूर करना चाहिए।
और हर दो से तीन तीन से चार महीने में अगर पॉसिबल हो तो करते रहना चाहिए। इससे वो अपने परिवार वालों की नहीं बल्कि बाकी लोगों की, बहुत सारे लोगों की लाइफ बचा सकते हैं।
जी, बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए डॉक्टर अंकुर जैन, डॉक्टर गोपाल पाटीदार। आप लोगों ने बहुत से भ्रमों को दूर किया है और ये भी बताया है कि किसी व्यक्ति के द्वारा किया गया जीवन रक्तदान कई लोगों के जीवन को बचा सकता है। बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे। और अगर हमारा संदेश आप तक पहुंचा है तो ये समझने की आवश्यकता है कि प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए कि मानवता के हित में काम करें, सामने आए और स्वैच्छिक रक्तदान करें। आज के कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।